अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज जो रेसिपी मैं आप लोगों के लेके आई हूँ ये बहुत ही डिफरेंट है और बहुत ही अच्छी है और बहुत ही झटपट बनकर रेडी हो जाएगी। लेकिन इसके लिए एक चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी और वो है कैंडीज़। और कैंडीज़ तो इजीली आपको हर दुकान से मिल जाती हैं। इसमें मैं ऑरेंज कैंडीज़ का इस्तेमाल करने वाली हूँ, तो आपको जो भी फ्लेवर की आइसक्रीम बनानी है आप उसी तरह की कैंडीज़ ले लीजिएगा। अच्छा, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये वीडियो तो आपको बहुत अच्छी लगेगी और मुझे यकीन है कि ये आप रेसिपी ट्राई भी करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी से आप मेरी वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको ऑरेंज कैंडीज़ की ज़रूरत है, आप कोई भी फ्लेवर ले लीजिए। तो यहाँ पे तकरीबन मैंने एक पैकेट ऑरेंज कैंडीज़ का लिया है। अब यहाँ पे मैं ये सारी कैंडीज़ यूज़ करने वाली नहीं हूँ, इनमें से सिर्फ मैं 10 से 15 कैंडीज़ ही यूज़ करूँगी, ठीक है। आप भी जितनी ज़्यादा आपको अमाउंट बनानी है उस हिसाब से आप कैंडीज़ यूज़ कर लीजिएगा। ये ऑरेंज फ्लेवर है और ये देखिए यहाँ पे मैं इनको कट करके सारी कैंडीज़ को बाहर निकाल लूँगी। अब ये देखिए कितना खूबसूरत कलर orange candy का आया है। लेकिन आपको यहाँ पे एक और भी चीज़ बता दूँ कि आपको इस रेसिपी में या इस पॉप्सिकल्स बनाने के लिए आपको किसी भी किस्म की फूड कलर की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये देखिए कितना खूबसूरत इसका अपना ही ऑरेंज कलर है और मैंने यहाँ पे कोई भी फूड कलर भी ऐड नहीं करना, ठीक है। चलिए जी, यहाँ पे मैं इनको एक कूटने की मदद से कूट लेती हूँ। आप चाहिए तो इसको क्रश भी कर सकते हैं, जिस पे आप मसाला वगैरह करते हैं। अब इसको अच्छे से क्रश करने के बाद मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी अच्छे से, ठीक है। यहाँ पे मैंने इसको दरदरा सा कूट लिया है, ठीक है। आप भी ऐसे ही कीजिएगा, इसको बिल्कुल ज़्यादा पाउडर बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे देख लें आप इसकी ये किस तरह दरदरा सा एक पाउडर रेडी है। अब एक सॉस पैन लीजिए। सॉस पैन में मैं तकरीबन 2 से 2.5 कप के करीब पानी ऐड कर रही हूँ, ठीक है। ये इस क्वांटिटी पे डिपेंड करता है कि आपने कितनी बनानी है। यहाँ पे मैं 8 पॉप्सिकल्स बना रही हूँ, तो इसके लिए मैंने तकरीबन 2 से 2.5 कप पानी लिया है, ठीक है। अब इसके अंदर मैं 2 टेबल स्पून जो है वो शुगर ऐड करने वाली हूँ। लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ कि आपने अपनी कैंडीज़, जो भी आप कैंडीज़ ले रहे हैं उसके हिसाब से आपने उसके अंदर शुगर ऐड करनी है, कितना आपको मीठा चाहिए आप टेस्ट कर लीजिएगा, जितनी आपको रिक्वायरमेंट हो आप उतनी ही शुगर ऐड कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे एक फ़िक्स अमाउंट नहीं है और ना ही मैं आपको बताऊँ, क्योंकि आप हो सकता है कोई और कैंडीज़ लें। यहाँ पे मुझे 2 टेबल स्पून की ज़रूरत पड़ी थी तो मैंने वो ऐड किया। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़ कि इस क्योंकि कैंडीज़ ये ऑरेंज फ्लेवर है, उसकी थोड़ी खटास को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे मैं एक लेमन स्क्वीज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो हाफ़ लेमन भी स्क्वीज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे इसका कलर देख लीजिए, बिल्कुल भी फूड कलर ऐड नहीं किया और इतना खूबसूरत इसका अपना ही से एक ऑरेंज कलर निकला। अब यहाँ पे एक बॉयल दिया है मैंने इसको, ठीक है। अब यहाँ बॉयल देना है आपने, इतना इसको थिक नहीं करना, आपने सिर्फ इसको पानी ही रहने देना है, लेकिन ये है कि पानी का कच्चापन ख़त्म कर देना है।
ठीक है, ये देख लीजिए, तकरीबन यहाँ पे तीन से चार मिनट इसको मैंने बॉयल किया है और अब इसको ठंडा करने के लिए मैं रख दूँगी। अब ये ठंडा कर रही हूँ। ठंडा करने के बाद ही आपने इसको आइसक्रीम जो मोल्ड्स हैं उसके अंदर ऐड करना है। आप किसी भी अच्छे बर्तन में ऐड कर लीजिए इसको, ताकि आप इसको आइसक्रीम मोल्ड्स में इजी से डाल सकें। यहाँ पे तकरीबन मैं दो किस्म के आइसक्रीम मोल्ड्स ले रही हूँ, एक छोटे वाले और एक दूसरे बड़े वाले। आपके पास जो भी अवेलेबल है उसमें कर लीजिए, वरना तो आप चाहें तो जो कप्स मिलते हैं ना डिस्पोजेबल कप्स, आप उनके अंदर भी इसको जमा सकते हैं। इसमें कोई फ़िक्स नहीं है, अगर आपके घर में छोटे गिलास रखे हुए हैं तो आप उसके अंदर इसको जमा लें, ये आपकी अपनी चॉइस है। इसके लिए स्पेशल मोल्ड्स भी आपको ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास रखे हुए थे तो मैं उन्हीं में ही आपको बनाकर दिखा रही हूँ। ठीक है, यहाँ पे तकरीबन 14 कैंडीज़ से तकरीबन ये एट आइसक्रीम्स रेडी हो रही हैं। ठीक है, ये देखिए थोड़ा सा बच भी गया है। इतनी मज़ेदार ये कैंडीज़ रेडी होंगी। ये popsicle स्टिक्स हैं, ये मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। अब अगर तो आपके पास आइसक्रीम मोल्ड्स के कवर हैं तो आप वो लगा लीजिए, वरना आप एलुमिनियम फॉइल आप इसके अंदर कट लगाएंगे एलुमिनियम फॉइल के अंदर। और एलुमिनियम फॉइल के अंदर कट लगाने के वो आपने इंतहाई ध्यान से लगाना है, बहुत बड़ा कट नहीं लगा देना, ये ना हो कि जो popsicle स्टिक्स हैं वो टेढ़ी हो जाएं। ठीक है, ये बिल्कुल मैंने छोटा सा कट लगाया और अच्छे से इसको सेट भी करना है आपने। ठीक है, सेट कर रही हूँ मैं। अब सबको हम इस तरह से जल्दी से रेडी कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताती हूँ कि नेक्स्ट स्टेप में आपने क्या करना है। अच्छा, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखा कीजिए, लास्ट तक देखेंगे तो आपको सारे स्टेप्स आप फॉलो करेंगे तो आपकी रेसिपी अच्छी बनेगी ना। अब ये देखिए सबको मैंने रेडी कर लिया। अब यहाँ पे मैं इनको फ्रीज़र में रखूँगी, तकरीबन ओवरनाइट रखना चाहिए, लेकिन मेरे पास क्योंकि टाइम कम था तो मैंने छः से सात घंटे ही रखा है। यहाँ पर मैं आपको एक बहुत अच्छी टिप दूंगी कि ये आइसक्रीम्स जो हैं ये आप अपने बच्चों के सामने मत बनाइएगा, वरना वो इसको जमने भी नहीं देंगे और बार बार फ्रिज खोल कर कहेंगे कि अब रेडी हुई है, अब रेडी हो गई, अब रेडी हो गई। तो प्लीज़ ये चीज़ का बहुत आपने ध्यान रखना है। यहाँ पे देखिए तकरीबन इसको मैंने छः से सात घंटे फ्रीज़र में रखा था और ये बहुत अच्छे से जम चुकी हैं। देखिए कितना खूबसूरत बाहर से वाइट वाइट बर्फ़ भी नज़र आ रही है। तो चलिए अब इसको डिमोल्ड करते हैं। इससे के लिए आपको सबसे पहले ये करना होगा कि एक बर्तन के अंदर आप पानी लें और उस पानी के अंदर आप इसको तकरीबन छः से सात सेकंड्स के लिए रख दें। उससे पहले आपने इसको छेड़ना नहीं है आइसक्रीम को। अगर आप डायरेक्ट ही इसको निकालना शुरू हो जाएंगे तो ये स्टिक्स जो होती हैं ये टूट जाती हैं। ठीक है, ये एक टिप है आप लोगों के लिए कि आप इसको रख दीजिए पानी के अंदर और इंतज़ार कीजिए।
बहुत ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना, बस पाँच से छः सेकंड के बाद ये देखिए मैंने इसको डिमोल्ड कर लिया। देखिए कितनी अच्छी से खूबसूरत पॉप्सिकल्स ऑरेंज कलर के बनकर रेडी हैं और ये इतने मज़ेदार हैं खाने में भी। बहुत ही इनका खट्टा मीठा सा एक टेस्ट है जो कि बहुत ही आप एक बार एक खाएंगे ना, आपने खाते ही जाना है सारी। ये तकरीबन घर का एक मेंबर ये दो दो तीन तीन खा जाएगा, तो आपको बार बार बनानी पड़ेंगी, इसलिए एक बार ही इकट्ठी बना कर रख लें। तो चलिए फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ ये मज़ेदार से ऑरेंज पॉप्सिकल्स आपको बहुत अच्छे लगे होंगे। अच्छा, मैं आपको एक इनकी अच्छी सी लुक भी दिखाती हूँ ये करीब से ना। ये देखिए कितना मज़ेदार सा ऑरेंज कलर है और ये देखिए कितना जूसी सा खट्टा मीठा सा मज़ेदार सा orange popsicle रेडी है। तो ये रेसिपी को आपने ट्राई ज़रूर करना है और ट्राई करने के बाद आपने मुझे इसका फ़ीडबैक देना है। वीडियो मुझे पता है डेफिनेटली आपको बहुत अच्छी लगी है, इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
अल्लाह हाफिज़।